दोस्तों चलिए अब हम बात करते हैं The Dangerous Trade of Things Story के बारे में यह स्टोरी शुरू होती है एक रिशोर्ट से जहां क्रिस्टिफर और क्लो आपस में किसी बात को लेकर बहस कर रहे थे थोड़ी देर बात क्रिस्टिफर क्लो को एक जहने के पास ले जाता है और आपस में बात कर रहे होते हैं जहां ग्लो कहती है पास्ट में जो हुआ उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं देनी चाहिए रिसोड पहुचने पर क्रिस्टिफर की नजर एक सुन्दर लेडी पर पढ़ती है वह क्लो से पूचता है तो क्लो उसे बताती है वह लेडी उसके घर के पास ही रहती है क्रिस्टिफर अपनी बीबी से खुश नहीं था इसलिए क्रिस्टिफर उस लेडी के घर जाता है जिसका नाम लिंडा था कुछ देर बाद वा लेडी क्रिस्टिफर को अपने बेडरूम में ले जाती है जहां दोनों इंटिमेट होने में टाइम नहीं लगाते है वहीं दूसरी और क्लो क्रिस्टिफर के साथ अपने relationship को बचाने में लगी है मगर क्रिस्टिफर को उसमें ज्यादा interest नहीं रहा है परसान होकर क्लो समंदर किनारे घूमने चली जाती है जहां लिंडा पहले से ही nude होकर dance कर रही होती है फिर क्लो भी अपने सारे कपड़े उतार कर उसके साथ dance करने लगती है इसी के साथ मूवी खत्म हो जाती है मूवी की स्टोरी पसंद आई तो लाइक और सब्सक्राइब करें तैंक्स पर वाचिंग